हेलो फ्रेंड्स तो दिल्ली मेट्रो में आप सभी लोग ने सफर किया जरूर होगा क्या आपको पता है कि देली मेट्रो का जो कार्ड है वो रिचार्ज कैसे होता है चलिए जानते हैं कि आप अपना देली मेट्रो का कार्ड कैसे रिचार्ज कर सकते हैं यह आपको कार्ड दि यह इसका कार्ड नंबर है और इसी कार्ड नंबर से आप रिचार्ज करेंगे तो सबसे पहले हम लोग फोन पे के आप में जाएंगे यह वाला टैब फिर से हम लोग बैक जाएंगे मुद्ब इससीर के एक आप क्रेंट को क्र नशंने क्लफ से इस आपने ना मैं अपन। आता इसे करेंगे प्रन आप मोल स्टाइख रहा जमाएंगे और JESS आप करने चार्द यहां जा करिंद आएँग तो मेरा मैं फो करना है और पे करना है आइसका कर सकते हैं कि आप देख सकते हो मेरा पेमेंट सक्सेफफुल हो गया है कि पेमेंट सक्सेफफुल और रिचास कार्ट इसको 10 से 15 से लगता है अब दूसरा स्टेप आता है टॉप अट मेट्रो स्टेशन उसके लिए अब हम चलते हैं मेट्रो तो यह देखिए हम लोग मेट्रो स्टेशन आ चुके हैं अब भी हम आपको दिखाएंगे कि कार्ड रिचार्ज करने के बाद उसको एक्टिवेट कैसे करते हैं और अगर आप फोन पे से नहीं कर सकते हो तो आप यहां पे जो मशीन लगी है Automatic Ticket Vending Machine इस से भी आप Ticket निकाल सकते हो और अपना कार्ड को रिचार्ज कर सकते हो जैसे कि आप यहां देखो कि QR को टिकेट आपको मिल जाएगा और रिचार्ज यहां पे आप अपना कार्ड डालोगे जैसे कि आप Indication देख रहे हो और भी चीज़े meantime जैसे आप टिकेट अगा आपको बुक करना है किसी भी जगा जाना है तो आपको alphabetical order में या फिर आप बस type कर लो जिस जगा जाना है जैसे बा मैंने type किया था आप English में भी convert कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं है जैसे कि मैंने English में किया था quick recharge by cash पे क्लिक करो आप card यहां लगाओ और यहां पे आपको आपका note डालना पड़ेगा अब चलते हैं आगे एक और चीज़ आपको बताते हूं यह जालिम लोग इनसे आप कर भी करवाना मत अगर बहुत urgent हो तभी करवाना 200 रुपए से नीचे करते नहीं है यह रहा हमारा रिचार्ज करने के वाला मशीन यहां पे आप card लगाईए फिर second option card टॉपप पे क्लिक करके valid करना है देखो यह मेरा card successfully रिचार्ज हो गया अब मैं